नमस्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागतें। दोसों आज रातरी शाड़े तीन बजेशी बर्मान की शबसे शुब राशी बनने वाली है आपकी राशी। जे दोसों हम आप शबी को बिता दें कि अब आपको अपने जुनकाल को बहतर बनाने के लिए यह चा नीचे में जार में, तो बीधिया को बदशेंथ शादुपाटेस को ख़तें योगन के आपको मिलने वाने यह यकीन मानिये São महावली हर्मान जी का श्रिमहश्य को प्राप्त होगा हम आप बता दे की बिदलते कु दोसğों अगर अगर हम शमय के शाथ खुद को नहीं बदलते हैं तो दोसों हमारे जीवन आगे बढ़ने के बजाए पीछे जाता है जे दोसों अगर हम शमय के शाथ अपने जुनकाल में भी कुछ बदलाव करते हैं तो दोसों देखते ही देखते हैं हमारे जुनकाल में भी परिवरतन होते जे दोसों कि दोसों हम आप शुवी को बिता दें कि आज रात 3.30 बजी से गरहों की जो इस्तती बनने वाली है करव में जो भी गोचर होने वाले हैं दोसों आपकी राशी के लिए बहुत यदा महत्पुन होगी जो कि आपकी राशी को सबसे शक्ति साली राशी बनाने वाली है तो दोसों इसे में आप कोई भी गलती ना करें और दोसों वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देख लें कि वो दोसों इसी वीडियो में आपकी जोन की शबी महत्पुन बाते हैं आहां बात करते हैं शुरुआत करते हैं कि बहुत ही उर्जा का निर्मान करेगा बहुत यह जागरित करने वाली है तो दोस्तों इन्हें भी आप बहुत ही गौश सुनें कि दोस्तों एक बार एक शंत ने एक भक्त से पूछा कि हम ठाकुर्जी के आगे भोग धरते हैं लेकिन भोग कम नहीं होता इनका मतलब ठाकुर्जी हमारा भोग नहीं शुकार करते तब शंत ने कहा कि जिस तरफ फूल से चुगंद सुंग लेने से उसका वजन कम नहीं होता एशे ही भगवान रशमय शवरूप है वो भोजन का दिप रश ग्रहन करते हैं इसलिए भोग कभी कम नहीं होता अब जब भी आप शब ठाकूर्ज के आगे भूग रखें तो इशी विश्वास के शात रखें कि भोजन कम हो या ना हो ठाकूर्ज ने हमारा रश रूप में ग्रहन कर लिया जिया दोस्तों तो दोस्तों और आपको यह बातें अच्छे लेगी हो या बातों को आप शुन पाये हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्ष में लिख दें शच्चे मन से जयाई श्रीकिष्णा राधिरा दे तो आई दोस्तों कि जबी आप पने जनकाल में कारी करते हैं बहुत ही महनत और बहुत ही लंट के तरिकेश रहे हैं जब तक आप कुष कारियों में शवल्टा की प्राप्ति ने होती तब तक आप उस कारे पर लगे रहते हैं लेकिन दोसों, हम आप शरी को बताते हैं, कि आज शे आपको पना जुनकाल में कुछ परिवर्थन इन में लाना चाहिए, जिर दोसों, आप जिसभी कारे पर लगते हैं, तो दोसों उन में आप बहुत ही गहरी तरीकेशी डूब जाते हैं लेकिन दोस्वों वह कारे आशानी तरीकेशी भी आपका हो सकता है कभी आप उसके बारे में गौर नहीं करते जिया दोस्वों, माले जी कोई वेक्ति आपके पास रहता है आप मेहनत करते करते आपको आपके प्ड़ोशी वर्ग के जूबी बैकती है माहिंड है कारे में राक़े कि माले यी तो दोस्वों आहीं तो दोस्वों आपको भी अपने आने वाल explor सकते हैं तो दोसों, आपको अपने आने वाली जोनकाल में इस बात का ध्यान रखना है कि दोसों आज की इस दौर में पेशों का जो दौर है, दोसों बहुत ही तेजी तरिकेशे बढ़ रहा है, इने में थोड़ा शाह आपको माइंड भी लागाना होगा, जिया दोस्तों पहने का मतलब यही है कि दोस्तों अब आपने जियुन काल में आप हाड़ वर्क के शाथ साथ ही श्मार्ट वर्क पर भी जरूर ध्यांदे इश्क परादी दोस्तों हम आप शीजों को नहीं भी करना चाहते हैं आपके दोस्तों वही आपको शिकार पर बहलाते हैं आपको पुछलाते हैं और आप गलत संगत में लगकर बुरी आदतों का भी शिकार हो जाते हैं जिस कारी को आप नहीं भी करना चाहते हैं वो आपके गलत संगती है जो आपको ले जाकर बुरी आदत में लगा देते हैं और वह आदत आपका छूट नहीं पाता है और दोस्तों जीवन भर आप अपने आपको कोस्ते रहते हैं तो दोस्तों अब शे जगरहों की जती शुब बनने वाली है तब दोस्तों आपको अपने जुनकाल में इन बातों का ख्याल रखना है कि दोस्तों जो भी आपकी बूरी आदिते हैं जो भी आपके जुनकाल में ग बढ़ने वाली है तो दोस्टों आप अपनी तिसरा चीज है कि ज्यादा गुष्या मत करें जये दोस्टों अक्षा रेशा देखा गया है कि आपके जुनकाल में बहुती बंदे कारी बिगड़ जाते हैं कि दोस्टों गुष्य में लिया गया निरलेक कभी शाही हो ने शकता अच्छा अच्छा कारी भी गुश्य में बिगर जाता है तो दोस्तों आपने जुनकाल में गुश्या करते हैं तो दोस्तों इस पर भी आप अपने जुनकाल में आने वाले श्युमें में कंट्रोल करें कि दोस्वों इन से आप शिवे की जूनकाल में बहुत यी बड़ा परिवरतन देखने को मिलेंगे कि दोस्वों अगर आप गूशा नहीं केरेंगे तो दोस्वों सोचने की जो छमता होगी वह आपकी बढ़ेगी और हर कारीयों में आप माइट टुर्य काम लेंगे कशी और यकीन करके किशी कारी को उनके हंथों में बिलकुल ना शोपे क्यों दोस्थों ये आपकी गलती हो शक्ती है जहां पर आप ना जाए उस कारी को कीशी को भी ना दे अपने आँखों के शामने आप हर कारी को करें कि दोस्तों इन से आपकी जियुनकाल में बहुती महत्वन बदला होंगे और आने वाले शुम में आपके हाथों कोई भी गलतियां होंगे ही नहीं और आपका जियुन बहुत ही शुपक रहने वाले हैं दोस्तों आज रात तीरी शारे तीन बजे शे आप शिवी को पने जुनकाल में ये चार चीज़ों से मुँह मोड़ना होगा जे दोस्तों तो आई दोस्तों से के शारत बात करते हैं कि आज रात तरी शारत तीन बजे से आप शिवे की उनकाल में जो ग्रहों के स्थिती बनी है इनके कारण कौन-कौन से बड़ी खुशकबरी आपको मिलने वाली है परतेक छत्र में तो आई दोस्तों बात करते हैं पू जो भी लोग हैं उनकी नजदिकियां बढ़ने वाली है बच्चे के नुशासी दो अपिर आगे काली रहने के वज़े आपके मन में बहुत ज्यादा प्रश्णता रहने वाली है इसको प्रांदोस्तों यह में आपके शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों इस बात का आ आपके नजदिकिया इस्तिदार या फिर मित्र की जलन की भावना श्वे आपकी छवी खराप हो सकती है यह आविश में प्रयाश करने वाले हैं तो दोस्तों इन श्मे जो भी लोग आपके आजपास हैं इनसे आप शावधा रहें इसको प्रांदोस्तों यह में किसी भी प खुद की जिवन शेली को शकात्मक बनाने के लिए बीच सकता है दोस्तों के दोवारा मिल रही जो है आलोशना को नदरंदाश करके आप पर यूजना पर ही टिके रहने की और अपने काम से समयती बातों को और अधिक बैतर बनाने की कोसिस करते रहेंगे इसको परांदोस् समय हैं पहुती शुप समय होगा और गरह इसको लाप के भी नए मार प्रास्त होंगी किसी विवास्वमंदी कारे में भी वैसना बनी रहेंगी इसके साथी दोस्तों ध्यान रखें कि घर में कोई छोटी सी बात को लेकर बड़ा मुद्दा भी बन शकता है घर में सभी समस् आपको जो है समित बनाकर रखना इसमें आपके लिए बहुत ही बहतर होगा तो इन सब चीजों पर आपको इसमें ध्यान देना चाहिए इसको प्राहण दूस्तों यह में आपके लिए आपको बता दें कि अपनी बिजारों के द्वारा खुद परबंद बढ़ा रहे हैं ज दोस्तों यह में गराव इस्तिती कुछ लावदाइक प्रस्तियां का निर्मान भी कर रही है इसलिए शमे का भरपूर सदिवयोग करें चल रहे किसी पुराने शमस्या का भी यह में हल मिलेगा जिसे आपका मन बहुत ही प्रशन रहेगा और अधिक शुकून यह में आप मह काम करने से पहले पूरी तरह चान भी तता जांच परताल अवश करें